असलाम अलेकुम आज किस वीडियो में डिसकस करेंगे कि आप PRC के Free of Cost Lectures और Notes कहां से आसिल कर सकते हैं PRC के कौन-कौन से Important Chapters हैं और PRC 4 के लिए आपका Study Plan क्या होगा इन तमाम चीजों को डिटेल में आपके साथ डिसकस करेंगे ICAP ने आपकी Book PRC 4 Introduction to Accounting को तीन हिस्सों में डिवाइड किया है और इनको कुछ वेटिज दी रही है Grid A जो हमारे पास Accounting and Bookkeeping है यहां से ICAP इस Grid के अंदर आपसे 40-60 नमबर तक का Paper पूछ सकता है यहां पर आपके पास Accounting and Bookkeeping, Elements of Financial Statement, Prime Entry, Factory Ledger, General Ledger, Bad and Doubtful Debts, Accrued and Pre-Payment, Trial Balance, Bank Reconciliation Statement इन चीजों को पूछ सकता है और ICAP के स्टेटेक्स के साब से यह Chapter No. 1, 2, 3, 4, 5, Chapter No. 10 यह वो Chapter है जो Grid A को Cover करते है उसके बाद हमारे पास Next Grid आ जाती है Grid B जो के हमारे पास Financial Statement है यहां से ICAP 25-35 नमबर तक का Paper पूछ सकता है इसके अंदर आपस Manufacturing Account, Statement of Comprehensive Income, Statement of Financial Position जो के आपके स्टेटेक्स का Chapter No. 8 और Chapter No. 9 बनता है अगर आप Free of Cost Lecture चाते हैं तो आप हमारे YouTube चैनल SC Learning को वुजिट करें जहां पे आपको Playlist में PRC for Introduction to Counting के Lecture मिल जाएंगे साथ इसाथ अगर आप हमारी Official Website SCE Learning को वुजिट करें तो वहाँ पे आपको PRC Selected Notes, Lecture, Study Material मिल जाएंगे इसके लावा SCE Learning आपको Online Test Session की Services भी प्रोवाइड कर रहा है जहां पर आपको हर PRC के जो सब्जेक्ट है उसके जितने भी chapters है उनके chapter wise test भी प्रोवाइड किये जाएंगे उसके बाद 2-3 chapters को Consolidate करके उसका भी test प्रोवाइड किया जाएगा और उसके बाद आपको जो है वो Grand Mox भी प्रोवाइड किया जाएंगे हर जो आपकी बुक है PRC की उसके आपको 1000 प्लस MCQs प्रोवाइड किया जाएंगे हर बुक के इसके बाद हम लास्क डिट को डिसकस कर लेते हैं जो के हमारे पास Depreciation and Inventory से लेटिड है जो के पच्छिस से आपके 15 से पच्छिस नंबर को कवर करती है या आपके iCAP के स्रेटेक्स को चैप्टर नंबर 6 और चैप्टर नंबर 7 को कवर करता है यह वो एरिया है जो के जि पासी से लेटिड लेक्चर्स मिल जाएंगे और अगर आप हमारी ऑफिशल वेबसार्ट से लेर्निंग को विजिट करेंगे तो वहाँ से आपको नोट्स लेक्चर्स मैटेरियल मिल जाएंगे अल्ला हापिस